अस्सलाम वालेकुम dear viewers, Dawn editorial and opinion के चैनल में आपको welcome कहते हैं। आज हम जो तीन एडिटोरियल्स कवर करेंगे, जिनको डिस्कस करेंगे, वो हैं judiciary judiciary's SOS, data protection और सेलिंग ह्यूमंस। तीनों अहम एडिटोरियल्स हैं, काफ़ी कुछ इसमें सीखने को आपको मिलेगा। और सबसे पहले आज का हमारा एडिटोरियल जो है वो है Judiciary's SOS, यानी कि अदलिया का SOS। पहले हम देख लेते हैं कि जो vocabulary इसमें यूज़ होगी, मैनेजेबल जिसको काबिल इंतज़ाम आप कह सकते हैं, सीजन तजर्बाकार पक्का, सीजन वुड भी होती है जो पुरानी लकड़ी होती है, और सीजनड पर्सन की अगर बात हो तो अक्लमंद, दानिश और आ, बड़ी उम्र का जो शख्स होता है। शॉक झटका देना, सरप्राइज़ होना, अस्टोनिश होना। फॉर्मल रस्मी तौर पर, इंटरफेरेंस मदाखलत, मेडलिंग किसी के काम में मदाखलत करना, और ब्लैकमेल किसी को डराना धमकाना, और भत्ताखोरी, हरासमेंट किसी को डराना धमकाना, क्वेश्चन परसिक्यूशन और ये तंग करना, क्वेश्चन ये मेड ब्लैकमेल, हरासमेंट और क्वेश्चन तकरीबन एक जैसा सेंस देते हैं। तो क्वेश्चन किसी को डरा धमका के अपना काम करवाना। ऑपरेटिव कारकुन को कहते हैं जो काम कर रहे होते हैं, ऑपरेशनल। इंडिपेंडेंस आज़ादी, डिटेरियोरेटिंग ख़राब हो रहा हो या ख़राबी की तरफ जो चीज़ जा रहा हो, रीइंस्टेटेड दोबारा से कायम करना, इजेक्ट निकाल देना, एडवाइजरी कोई नसीहतनामा, वसीयतनामा। अब हम चलते हैं एडिटोरियल की तरफ। Some clearly thought that just judges would prove just as easily manageable as our seasoned politicians usually are. यहाँ पे कुछ ख़ास तबके की तरफ इशारा है। सम क्लियरली थॉट कि कुछ ने यह तसव्वुर किया, that थिंक से थॉट है, ये जो पास्ट इंडेफिनिट टेंस का इस्तेमाल हुआ है, that senior जजेस के जो सीनियर जज साहिबान हैं, वुड प्रूव वो इसी तरह से साबित होंगे, जस्ट एज ईज़िली मैनेजेबल जिस तरह आसानी से मैनेज किया जाता है, as our seasoned politician usually are जिस तरह मामूल के मुताबिक सियासतदानों को किया जाता है। दे मस्ट हैव रिसीव्ड, उनको लाजमी हासिल कर लेना चाहिए था। अ शॉक दिस मंडे, इस सोमवार को एक शॉक यानी कि एक झटका उनको लगा होगा। When almost the entire Islamabad High Court, के जब तकरीबन पूरी की पूरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट फार्मली डिसाइडेड, रस्मी तौर पर फैसला किया, टू टेक अ स्टैंड, ताकि वो एक स्टैंड लें, एक अपने आप को साबित कदम करें, and push back against what many of its जजेस describe as repeated interference, and push back और उनको वापस धकेल दें, against what many of its जजेस के उसके ख़िलाफ़ जो इसके बहुत सारे जजों को डिस्क्राइब एज रिपीटेड इंटरफेरेंस, जिसको वो बयान करते हैं कि बार बार मदाखलत हो रही है, and meddling in their court, और उनकी अदालत के कार्रवाई में मदाखलत की जाती है, दखल अंदाजी की जाती है, and the cases before them, और जो उनके सामने केस आते हैं उनमें भी मदाखलत होती है। अ डे लेटर, एक दिन बाद, द पब्लिक लर्नड, लोगों ने ये सीखा, that six of Islamabad High Court's eight sitting जजेस, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आठ जज हैं उनमें से छः, हैड फॉरवर्डेड, उन्होंने आगे की है अ कंप्लेंट, एक शिकायत, to the Chief Justice of Pakistan, Pakistan के जो मुनसफ़ आला हैं यानी कि Chief Justice, to seek the Supreme Judicial Council's guidance, ताकि वो सुप्रीम कोर्ट की जो जुडिशल कमीशन जुडिशल काउंसिल है उसकी नसीहत हासिल करें, उसकी राय ले सकें, ऑन व्हाट जजेस आट टू डू, कि जजेस को क्या करना चाहिए, when they are subjected to blackmail, जब उनको ब्लैकमेल किया जा रहा हो, हरासमेंट एंड कोअर्शन और डरा धमका कर काम करवाया जा रहा हो, by members of the executive, executive की तरफ से, including operative of intelligence agencies, जिसमें जो इंटेलिजेंस एजेंसीज के कारकुनान हैं वो शामिल हैं। द जजेस मेड इट क्लियर, जजेस ने इसको वाज़ेह किया, that they expected some action, कि वो कुछ कार्रवाई चाहते हैं फ्रॉम द जुडिशरी, अदलिया की तरफ से, टू रिक्लेम इट्स इंडिपेंडेंस, के जिससे वो अपनी दोबारा आज़ादी हासिल कर सकें, and improve their institution deteriorating image, और वो अपने इदारे की ख़राब होती हुई सूरत हाल या ख़राब होती हुई इमेज को बेहतर कर सकें, in the eyes of the public, जो अवाम की नज़र में उनकी बेइज्जती हो रही है या फिर उनका एक <coughs> रिस्पेक्ट जो है वो खो रहे हैं।
अच्छा जी, इसके बाद आ गया द जजेस हु को साइंड, वो जजेस जिन्होंने मिलकर साइन किया, द लेटर फ्रेम्ड देयर डिमांड, वो ख़त जिसमें उनकी, अ, जो मुतालबात थे वो फ्रेम किए गए, फॉर जुडिशल कन्वेंशन, ताकि एक अदलिया का कन्वेंशन बुलाया जाए, to look into the matter, ताकि इस मामले में देखा जाए, by referencing a recent judgment, reference इसका इसमें दिया गया जो अभी एक जजमेंट आई है फ्रॉम सुप्रीम कोर्ट, आला अदलिया की तरफ से, इन विच इट रीइंस्टेटेड, जिसमें उस उन्होंने यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा बहाल किया फॉर्मर इस्लामाबाद हाई कोर्ट जज शौकत अजीज़ सिद्दीकी स्टेटस। शौकत अजीज़ सिद्दीकी जो कि एक जज थे जिनको रिमूव किया गया था, उनको बहाल कर दिया गया उसके बाद स्टेटस को एज ड्यूली रिटायर्ड जज, और उनके स्टेटस को जो जबरी रिटायरमेंट की एक करवाई गई थी, रिज़ाइन करवाया गया था, अब उसको क्या हुआ, उसको एज रिटायर्ड जज के तसव्वुर किया जाएगा। It may be called that retired Justice Siddiqui had been unceremoniously ejected. इसको दोबारा याद करना चाहिए कि किस तरीके से जस्टिस सिद्दीकी को एक, अ, गैर रस्मी या गैर, अ, मोतबर तरीके से निकाला गया, इजेक्टेड निकालना, from the judiciary in October 2018, अदलिया से 2018 में, ओवर अ कंप्लेंट, एक शिकायत की बिना, बिना पर, he had made regarding the interference by Pakistan apex intelligence agency, जिसमें उन्होंने शिकायत की थी कि इंटेलिजेंस एजेंसी उनके मामलात में मदाखलत कर रही, in cases tied to P M L N chief Nawaz Sharif, वो केसेस जिनमें नवाज शरीफ शामिल थे। इट अपीयर्स, ये दिखाई देता है, that because the Supreme Court endorsed retired Justice Siddiqui position, जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस सिद्दीकी की सूरत हाल में उनको बहाल किया, द जजेस of the Islamabad High Court also want it to consider, Islamabad high court के जजेस ये चाहते हैं कि उसको गौर किया जाए, what serving जजेस are being forced to endure, जिसमें जो सर्विंग जजेस हैं उन्होंने ये हिम्मत की है, हौसला किया है, एट द एट लीस्ट कम अज़ कम इशू एन एडवाइजरी, ताकि उनको नसीहतनामा इशू किया जाए, on what जजेस आर सपोज टू डू, कि जजेस को क्या करना चाहिए when faced with such situation, जब उनको इस तरह की सूरत हाल का सामना हो। The ball is now in the in Chief Justice Qazi Faez Isa's court. अब ये जो पूरी गेम है काजी फायज़ ईसा की अदालत में है, and as head of the judiciary और अदलिया का सरबराह होने के नाते ही will feel pressure to take action, और उस पर ये प्रेशर होगा, ये प्रेशर महसूस करेगा कि वो कार्रवाई करे।
A judge's bedroom was reportedly spied. जजेस का जो बेडरूम है, सोने की जगह है, उसको जासूसी की गई। On with a concealed camera, एक छुपे हुए कैमरे के ज़रिए, सीक्रेट कैमरे के ज़रिए। Another relative was picked up, एक और रिश्तेदार को उठाया गया, एंड टॉर्चर्ड, और उसको सज़ा दी गई, तशद्दुद किया गया, into giving a statement against them, ताकि वो जजेस के ख़िलाफ़ बयान दे। द जजेस फेल्ट प्रेशर्ड, जजेस ने प्रेशर महसूस किया, टू रिकन्सिडर देयर पोजीशन, कि वो अपनी पोजीशन को दोबारा गौर करें, on maintainability of a high profile case, जो एक हाई प्रोफाइल केस था उसकी मेंटेनेबिलिटी के हवाले से, because intelligence operatives began harassing their friends and family, क्योंकि जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं या जो कारकुनान हैं वो जजेस को और उनके दोस्तों और फैमिली को हरास करते हैं, डराते धमकाते हैं। और district and session जजेस जज रिपोर्टेड दैट कि एक ज़िलाई सेशन जज जो है वो ज़िलाई अदालत के सेशन जज ने ये मामला पेश किया that a cracker was thrown into their home, कि उसके घर में एक जो है वो शेल फेंका गया cracker, in a bid to intimidate them, इसलिए कि उसको डराया जा सके। When out of favour politicians complain, जब आ, जो फेवर मांगते हैं या जो पॉलिटिशियंस हैं वो कंप्लेन करते हैं, शिकायत करते हैं अबाउट द थ्रेट्स, इन ख़तरों का, इंटिमिडेशन और इस तरह के डराने धमकाने का, and even torture they face, और उनको टॉर्चर भी किया जाता है। They are often turned out, वो चले जाते हैं या वो मुंह मोड़ लेते हैं। हाउ एवर, ताहम, six sitting जजेस detailing brazen abuses of power are quite different to ignore, difficult to ignore. Six sitting जजेस यानी कि छः वो जज जो अभी काम कर रहे हैं, डिटेलिंग ब्रेजन एब्यूजेस कि किस तरह अंधाधुंध वाज़े तौर पर जो है वो एब्यूज़ किया जा रहा है, टू एब्यूज़ ऑफ पावर, ताकत का, और कोई डिफ़िकल्ट टू इग्नोर, इसको नज़रअंदाज करना मुश्किल है। Though he seems to have been aware of these issues for almost a year, chief justice की तरफ इशारा है कि वो तकरीबन एक साल से इन मामलात को जानता था। Justice Isa must now pay heed, अब जस्टिस ईसा को ज़रूर तवज्जो देनी चाहिए, टू देम, उन जजेस की तरफ, and address them to the satisfaction of his subordinate जजेस, और अपने सबॉर्डिनेट जजेस को मुतमईन करना चाहिए। द डाई वाज कास्ट, ये उसी वक्त मामला चला गया था। The moment this letter appeared, जब ये ख़त ज़ाहिर हुआ, इन द पब्लिक डोमेन, अवाम के सामने आया, all eyes are on the Supreme Judicial Council, अब सारी नज़रें सुप्रीम जुडिशल काउंसिल पर हैं, to see how it proceed, और देख रहे हैं लोग कि ये किस तरीके से आगे बढ़ती है। अच्छा जी, इसके बाद है हमारा नेक्स्ट एडिटोरियल जिसमें नादरा से कई सारे लोगों का जो डाटा स्टोलन या लीक हुआ उसके हवाले से ये एडिटोरियल है कि किस तरीके से हैंडल करने की ज़रूरत है, कानून साजी की ज़रूरत है, यानी मालूमात के हिफाजत के हवाले से कानून साजी। तो पहले हम vocabulary की तरफ जाएंगे। प्रोब तफ्तीश करना, इन्वेस्टिगेशन, इंक्वायरी, ब्रीच खिलाफ वर्जी करना, वायलेशन, इन्फ्रिंजमेंट, कंप्रोमाइज्ड करना, समझौता कर लेना, एक्सपोज, जिपर्डाइज्ड, स्ट्रिंजेंट सख्त, स्ट्रिक्ट, रिगरस, मैंडेट होता है हुक्म, किसी का हक, डायरेक्टिव और इंस्ट्रक्शंस, सेफ गार्डिंग किसी को हिफाजत करना, महफूज करना, डिसिप्लिनरी तादीबी, कानूनी, पीस मील यानी कि हिस्सा हिस्सा थोड़ा थोड़ा करके, अकाउंटेबिलिटी एहतसाब होना, एनक्रिप्शन किसी को कोडिंग में लिखा हो तो इसको एनक्रिप्शन कहते हैं या इंफॉर्मेशन को सिक्योर करने को कहते हैं, मिटिगेशन तखफ़ीफ़ करना, कम करना, रिड्यूस करना, एलिविएट करना, फॉर्थविद फ़ौरन, इनकम्पास शामिल करना और सेंट्रलाइजेशन मरकज़ियत को कहते हैं, सर्विलेंस निगरानी करना। अब हम चलते हैं एडिटोरियल की तरफ। What do we want, हम क्या चाहते हैं? डाटा प्रोटेक्शन लॉज यानी कि मालूमात को महफूज करने वाले कवानीन। When do we want them, कब हमें वो चाहिए थे? इमीडिएटली फ़ौरन, विदाउट डिले बगैर किसी देर के। If we are to prevent another disaster, अगर हम किसी और तबाही की तरफ, तबाही से बचना चाहते हैं। J I T formed last year, पिछले साल जो एक जे I T बनाई गई थी, joint investigation team, to probe a NADRA data breach, जिसमें नादरा का जो इन्फॉर्मेशन थी, डाटा था, वो ब्रीच हुआ था। Affect affecting approximately 2.7 million citizen between 2019 and 2023, और ये तकरीबन दो इशारिया तीन सात मिलियन यानी कि तकरीबन सात सत्ताईस लाख लोगों का जो डाटा है वो लीक हुआ और ये टाइम पीरियड है 2019 से 2023 का। हैज़ शेयर्ड इट्स फाइंडिंग्स, यानी जे I T की बात हो रही है, हैज़ शेयर्ड इट्स फाइंडिंग्स कि उसने अपनी मालूमात का या जो उसने फाइंडिंग्स हैं, जो उसने इंफॉर्मेशन उसके सामने आई है, उसने शेयर की हैं विद दी इंटीरियर मिनिस्ट्री, वज़ारत दाखिला के साथ। द फाइंडिंग्स रिवील, ये जो मालूमात हैं ये ज़ाहिर करती हैं दैट डाटा वाज कंप्रोमाइज्ड, कि जो ये डाटा था उसके उस ऊपर समझौता किया गया इन नादराज कराची, कराची के ऑफिस नादरा का जो था, मुल्तान पेशावर ऑफिस, मुल्तान और पेशावर के ऑफिस में। द इंसिडेंट, ये वाक़या, not the first of its kind, अपनी नौइयत का पहला नहीं है, has exposed the vulnerability of our personal data, ये हमारे जो नाजुक या जो एक सेंसिटिव जो मालूमात है, पर्सनल डाटा है, उसकी एक रिस्क को शो करता है and the crucial need for stringent laws और इस ज़रूरत पर जोर देता है कि सख्त कवानीन की ज़रूरत है that mandate safeguarding against such breaches ताकि इस तरह की जो डाटा की ब्रीच है उसके अगेंस्ट सेफ गार्ड किया जाए। The J I T's recommendation जो जे I T ने सिफारिशात पेश की हैं इंक्लूडिंग टेक्निकल अपग्रेड जिसमें टेक्निकली टेक्नोलॉजिकली अपग्रेड करने की बात की गई है and disciplinary actions against responsible officials और तादीबी कार्रवाई जो ऑफिशियल्स इस तरह के ज़िम्मेदार हैं are necessary steps towards addressing the immediate aftermath of this breach are necessary steps ये ज़रूरी इकदाम हैं towards addressing the immediate aftermath of this breach जो ये ब्रीच हुई थी या ये वाक़या हुआ था उसके बाद के फ़ौरन जो है ये हो जाना चाहिए। हाउएवर ताहम पीस मील रिस्पॉन्सेज जो थोड़ा थोड़ा करके जो जवाबात आ रहे हैं अलोन आर इनएडिक्वेट ये नाकाफ़ी हैं टू प्रिवेंट फ्यूचर इंसिडेंट जो इससे मुस्तकबिल में इस तरह के वाक़े से बचा जा सके। The root of the problem lies ये जो मसले की जड़ है वो मिलती है not only in technological shortcomings जो टेक्नोलॉजिकल शॉर्टकमिंग है या टेक्नोलॉजिकली जो लूप होल्स हैं but also in the absence of comprehensive legislation to hold accountable बल्कि इस चीज़ में भी कि कोई एक जामे कानून मौजूद नहीं है जिसमें किसी को ज़िम्मेदार ठहराया जाए। Those entrusted with safeguarding citizen data जिनको ये ज़िम्मेदारी दी गई है कि वो शहरियों के डाटा सिक्योर करें। While upgrading the technology employed by NADRA जो नादरा में टेक्नोलॉजी उसको अपग्रेड करने के अलावा the government must consider government को गौर करना चाहिए the use of strong stronger encryption के कोडिंग का जो तरीक़ाकार है उसको इस्तेमाल किया जाए and limiting unnecessary access to data और डाटा तक एक्सेस को रोका जाए। मोर ओवर ताहम restricting database access sorry restricting database access जो ये मालूमात का ज़रिया है या सोर्स है, इस तक पहुंच को रेस्ट्रिक्ट किया जाए, कम किया जाए solely to the office premises और सिर्फ उसी ऑफिस के प्रीमाइजेज से उसको एक्सेस किया जा सके कैन मिटिगेट रिस्क एसोसिएटेड और इस तरह से ख़तरात को कम किया जा सकता है जो इसके साथ लगे हुए हैं विद रिमोट ब्रीचेस यानी कि जो रिमोटली एक्सेस किया जाता है उससे ब्रीच होता है। हाउएवर ताहम दीज टेक्नोलॉजी टेक्निकल सॉल्यूशन ये जो तकनीकी हल हैं must be complemented by legislation इसके साथ कानून साजी भी होनी चाहिए that treats the citizen private data as sacred and entails severe consequences for negligence.
That treats citizen private data, जो शहरियों के ज़ाती मालूमात हैं उसको मुकद्दस तसव्वुर करे and entail severe consequences for negligence, और जो इसकी नज़रअंदाजी करेगा या जिसको जो इसको नज़रअंदाज करेगा उसको सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। That Pakistan data and data had surfaced, और ये कि जो पाकिस्तान का डाटा है वो सामने आया in countries like Argentina and Romania, Argentina Argentina और रोमानिया के मुल्कों में इज़ पार्टिकुलरली अलार्मिंग, ये बहुत ख़तरनाक है। Considering the state of identity theft globally, और इस पर गौर करने की ज़रूरत है, ये जो रियासती मालूमात हैं ये पूरी दुनिया में इसका चोरी का एक रवाज है। इट इज़ इम्पेरेटिव, ये बहुत ज़रूरी है, that data protection laws are implemented forthwith, कि फ़ौरन से जो डाटा है, मालूमात हैं, उनको महफूज करने के हवाले से कानून साजी की जाए। And encompass both public and private entities, और ये लागू होना चाहिए जो गवर्नमेंट के और जो प्राइवेट इदारे हैं सब पर। रिकग्नाइजिंग दैट, इस चीज़ को जानते हुए that public bodies often hold the most extensive troves of personal data, क्योंकि जो पब्लिक के जो इदारे हैं उनके पास ज़्यादा मालूमात के जो ज़ाती मालूमात हैं उनके ज़ख़ायर मौजूद हैं, ट्रोव्स हैं, ज़ख़ायर ज़्यादा मिकदार में होना। मोर ओवर ताहम गिवन द एक्सटेंसिव सेंट्रलाइजेशन, इस मरकज़ियत को ज़्यादा तवज्जो देने के साथ ऑफ डाटा विद इन नादरा के मालूमात को सिर्फ नादरा में रखा जाए, many services such as telephony, बहुत सारी मालूमात जैसा कि telephone, transportation, courier, banking and hospitality rely on its database for biometric verification. जो ये हमने ज़िक्र किए हैं बाय ट्रांसपोर्टेशन के लिए, कोरियर के लिए, बैंकिंग सर्विसेज के लिए, हॉस्पिटल हॉस्पिटलिटी के लिए, तो ये जितने निज़ाम हैं इन सब में डेटाबेस की ज़रूरत होती है और उसमें बायोमेट्रिक की वेरिफिकेशन ज़रूरी होती है, तो ज़रूरत यहाँ पे भी पड़ती है इन कामों के लिए जिनका जिक्र हुआ है। दिस सेंट्रलाइज्ड अप्रोच, ये मरकज़ियत का जो एक अप्रोच है या तरीक़ाकार होगा, सीमिंगली एम्ड एट सर्विलेंस, इसका मकसद है कि उसके ऊपर सर्विलेंस रखी जाए, उसके ऊपर नज़र रखी जाए। इंट्रोड्यूसेस सिग्निफिकेंट वल्नरेबिलिटीज़, इससे क्या है कि जो काफ़ी हद तक वल्नरेबिलिटीज़ जो होती है, यानी कि उसका शिकार होने का जो चांस होता है, विद मल्टीपल पार्टीज़, कई सारी उसमें जमातें आ जाती हैं। Accessing and utilizing this database, जो इससे डाटा को इस्तेमाल करती हैं। This data leak must serve as a wake up call, ये जो मालूमात का एक लीकेज हुई है ये एक जगाने के लिए आवाज़ है, कॉल है फॉर पॉलिसी मेकर, जो कानून साज हैं, to enact and enforce the relevant laws, कि वो कानून साजी करें और उनको लागू करें जो मुतल्लिका कवानीन है। बिल्स हैव बिन ड्राफ्टेड, जो बिल्स ड्राफ्ट किए गए हैं, but there have been no earnest efforts, लेकिन कोई संजीदा कोशिश नहीं हुई टू एडवांस देम, उनको आगे लेके चला जाए। और digitize digitized world leaves no room, अब डिजिटल की दुनिया जो है ये कोई जगह नहीं छोड़ती for such massive security gaps, जिसमें इतनी जो सिक्योरिटी गैप मौजूद हो। पाकिस्तान मस्ट प्रायोरिटाइज, पाकिस्तान को तरजीह देनी चाहिए the protection of citizen privacy, जो शहरी हैं उनकी खुफ जो उनकी ज़ाती मालूमात हैं, and and trust sorry and ensure, और यकीनी बनाना चाहिए that their data remain secure, कि उनकी जो मालूमात हैं वो महफूज हैं। Failure to do failure to do so, इस तरह करने में नाकामी, would not only undermine individual rights, जिससे इनफरादी हकूक़ ग़ज़ब होंगे, but also hinder socio economic progress and security, इससे जो माशरती माशरती मुआशी और तरक्की और जो सिक्योरिटी है ये भी एक रुकावट बनती है। अब हम चलते हैं लास्ट हमारा एडिटोरियल है सेलिंग ह्यूमन्स। ये ह्यूमन जो स्मगलिंग होती है आजकल जो पाकिस्तान में एक इकनॉमिक डाउनफॉल है, तो लोगों की जो मजबूरी से फ़ायदा उठाकर उनको धोखा देकर जो गलत रास्तों से यूरोप तक पहुंचाने का स्मगलिंग होती है या कई जानें चली जाती हैं, उस हवाले से ये एडिटोरियल है। तो पहले हम देख लेते हैं इसकी जो vocabulary है। सबसे पहले इकोनॉमिक मुआशी, डिस्ट्रेस तकलीफ़, बेचैनी, पैडल पैडल होना मतलब सेल करना, आ, आ, जो एक हॉकर होता है उसको पैडलर कहते हैं। इम्प्रोवेरिश्ड मुफलिसी, गुर्बत, पुअर, डेस्टिट्यूट, मायर्ड घात लगा के बैठा होना जो निशाना लगाता है या शिकार करता है, मायर्ड। मॉनेटरी माली तौर पर, डिसकंटेंट अदम इत्मीनान, पैरल ख़तरा, हॉरर खौफ, ट्रैफिकिंग जो इंसानी स्मगलिंग होती है उसको ट्रैफिकिंग कहते हैं। स्मगलर्स जो गलत काम करते हैं, एक चीज़ें एक मार्केट से दूसरी जगह पे गैर कानूनी तरीके से लेके जाते हैं उनको स्मगलर कहते हैं। ब्रूटैलिटी बेरहमी है, एनफोर्सेस इतलाक़ करना, सिंडिकेट एसोसिएशन ऑर्गेनाइजेशन और डेप्रिविटी किसी को महरूम करना, करप्शन इमोरलिटी। चलें जी एडिटोरियल की तरफ। ह्यूमन ह्यूमन ट्रेडर्स जो इंसानी ताजर हैं, फीड ऑफ इकोनॉमिक डिस्ट्रेस यानी कि वो फीड ऑफ कर रहे हैं जो मुआशी बेचैनी है। दे पैडल प्रोमिसेस वो हॉकिंग करते हैं, वो बोल बोल के नारे लगाते हैं, वादे करते हैं ऑफ अ बेटर लाइफ के एक वादा करते हैं कि एक अच्छी वो ज़िंदगी जी सकते हैं। टू द इम्प्रोवरिश्ड जो मुफलिस हैं, जो गरीब हैं, who mired in monetary discontent, जो वो उनका निशाना करते हैं जो कि माली तौर पर अदम इत्मीनान में हैं, एंड अब्सेंस ऑफ अपॉर्चुनिटीज़, जिनको मौक़े नहीं मिलते, आर फोर्स्ड इनटू सिनेरियोज, वो इस तरह के हालात में मजबूरन उनको लाया जाता है, that put their safety in peril, और उनकी जो जो हिफाजत है वो ख़तरे में पड़ जाती। द रिसेंट हॉरर शो, अभी का जो खौफनाक एक वाक़या है, ऑफ ट्रैफिकिंग, इंसानी स्मगलिंग का, सा स्मगलर्स, उन्होंने स्मगलर को देखा, cash in on Pakistani immigrants, जो पाकिस्तानी इमिग्रेंट्स हैं उनके हवाले से जो कैश लेते हैं, desperate to reach Europe via Iran, जो कि यूरोप में पहुंचना चाहते हैं ईरान के रास्ते, with an extra layer of cruelty, और इस जुल्म के अलावा भी एक जुल्म की एक और भी लहर है, किडनैपिंग फॉर रैंसम, उनको किडनैप कर लिया जाता है रास्ते में और उनसे भत्ता मांगा जाता है। Some ten citizen were abducted, तकरीबन कुछ दस शहरी जो है उनको अगवा किया गया, एंड ब्रूटलाइज्ड, और उन पर तशद्दुद किया गया, वहशताना वहशियाना तशद्दुद किया गया। One was released after payment of rupees ten million, एक को तो रुपीज़ टेन मिलियन यानी कि एक करोड़ अदा करने के बाद छोड़ दिया गया। And the Iranian police rescued, और ईरान की पुलिस ने उसको बचाया। टू अदर, बाकी दो को, ड्यूरिंग द पास्ट मंथ, गुज़श्ता एक महीने में, थ्री एपिसोड्स ऑफ गैंग्स, तीन जो इस तरह के वाक़यात हो चुके हैं, जो gang assaulting and imprisoning Pakistani, जो एक गैंग है, ग्रोह है जो तशद्दुद भी करता है और कैद कर लेता है पाकिस्तानियों को, हैव कम टू लाइट, वो सामने आया है। वाइल अ फ्यू विक्टिम, लेकिन कुछ जो शिकार किए गए हैं या जो इनका निशाना बने हैं, have paid their way out, उन्होंने अपना रास्ता निकलने के लिए निकाल लिया। Others have been saved by Iranian law enforcers and the Pakistani embassy, बाकी को जो ईरानियन लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उन्होंने और पाकिस्तानी एम्बेसी ने मिलकर बचाया। The F I A, Federal Investigation Agency, which is tasked to tighten, जिसको ये ज़िम्मेदारी दी गई है कि वो सख्त सख्ती करे, द स्क्रूज ऑन स्मगलर, जो स्मगलर हैं उनके ऊपर सख्ती करें। आल्सो एक्नॉलेज्ड, और ये मालूमात को बावर भी कराया गया, दैट द विशियस ट्रेंड, ये जो एक बुराई का धंधा हो, शुरू हो चुका है, परपिट्रेटेड बाय लोकल ग्रुप्स, और इस धंधे में, इस कारोबार में जो सहारा उनको मिलता है वो लोकल ग्रोहों का मिलता है, एंड their foreign collaborator, और जो बाहर के मुल्क के उनको इस तरह के एक नेटवर्किंग करते हैं या उनको कोलेबोरेशन करते हैं, हैज़ गैदर्ड स्टीम, इसने एक प्रेशर बना लिया है इन रिसेंट मंथ, अभी हालिया के महीनों में। The U S State Department in twenty three trafficking in person report, जो यूनाइटेड स्टेट है यानी कि अमेरिका की स्टेट डिपार्टमेंट, उसने 2023 का एक ट्रैफिकिंग का एक जो मालूमात दी है, ट्रैफिकिंग इन पर्सन रिपोर्ट, यानी कि जो इंसानों को ट्रैफिक किया जाता है एक जगह से दूसरी जगह इलीगल मूव किया जाता है, उस मालूमात के मुताबिक Pakistan noted that Pakistan government reported identifying 35,309 trafficking victims और इस रिपोर्ट में पाकिस्तान ने पैंतीस हज़ार तीन सौ नौ ट्रैफिकिंग के जो एक वाक़यात को रिपोर्ट किया है compared with 21,253 trafficking victims in 2021 2021 में ये जो ट्रैफिकिंग के स्मगलिंग स्मगलिंग के इंसानी स्मगलिंग के जो वाक़यात थे इक्कीस हज़ार दो सौ तिरपन थे। तो ये तकरीबन चौदह पंद्रह हज़ार के हिसाब से बढ़ा है दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार तेईस तक जाते हुए। वाइल ह्यूमन ट्रैफिकिंग जबकि इंसानी जो स्मगलिंग है should stir the public's ire अब लोगों के गुस्से को हलचल आनी चाहिए। The state's lack lackadaisical approach जो रियासत की इसमें एक कोताही है, कमी है approach to evolving a comprehensive plan जिसमें एक इनकलाबी और एक जामे मनसूबाबंदी की ज़रूरत है दैट टेक्स एम इसका मकसद है at the root causes of ghastly crime कि इसकी बुनियादी या इसकी जो मेन वजूहात हैं वो कौन सी हैं जिसकी वजह से इतने घिनौने जुर्म हो रहे हैं गास्टली घिनौने हैज़ रेज्ड कंसर्न इसने तशवीश को बढ़ा दिया है ऑफ इंस्टीट्यूशनल करप्शन इदारों के अंदर रिश्वतस्तानी एंड पॉलिटिकल पैट्रोनेज और जो सियासी सरपरस्ती है। इक्वली अपीलिंग ये बराबर का एक जो है कंसर्न है, ये एक तशवीश है इज़ आवर इनएबिलिटी कि हमारी नाकाबिलियत को टू कल्टीवेट एन इन्वायरमेंट जो हम एक इन्वायरमेंट बना चुके हैं that prioritizes socio economic rehabilitation जिसमें मुआशी और समाजी बहाली दरकार है shelter and mental help for survivor और जो बच जाने वाले हैं उनके लिए पनाह और उनकी दिमागी जो है वो नॉर्मल नॉर्मेलिटी के लिए। We can not be saved from rampant depravity हम इस तेज़ी से बढ़ते हुए रुझान जो महरूमी का है अनलेस सिक्योरिटी कि तब तक जब तक उनको महफूज करें सिक्योरिटी एजेंसीज सिंक्रोनाइज के जो इदारे हैं वो सिंक्रोनाइज करें, वो कोलेबरेट करें देयर एफर्ट्स अपनी कोशिशों को टू डेरासिनेट सच सिंडिकेट्स कि जो इस तरह के ग्रोह हैं उनको सामने लाएं, उनको अनकवर करें। मोर ओवर मज़ीद ये कि the enabling tool of education assures जो तालीम की जो एक निज़ाम है वो इसको यकीनी बनाता है इंडिविजुअल एंड कम्युनिटी सेफ्टी एक गिरोह की और एक अफराद की हिफाजत को बट एनफोर्समेंट अटैम्प्ट लेकिन ये जो मजबूरन की गई कोशिशें हैं कैन ओनली सक्सीड सिर्फ कामयाब होती हैं विद ग्रेटर अवेयरनेस जब तक हम जो है वो अवेयरनेस को आम करें, मालूमात को आम करें about the hotline to report trafficking cases, जो एक एरिया हो या हॉट लाइन रिपोर्ट करने का एक सिस्टम हो जहाँ पे ट्रैफिकिंग के केसेस को सामने लाया जाए। Vigilant monitoring at all air, जितने भी हवाई बाउंड्री है या हवाई जो एक मॉनिटरिंग होनी चाहिए उसकी सुपरविजन होनी चाहिए। सी समुद्री लेवल पे एंड लैंड रूट्स और ज़मीनी जो रास्ते हैं उनके ऊपर भी, एंड विटनेस प्रोटेक्शन प्रोग्राम और उसके ऊपर सिक्योरिटी के प्रोग्राम्स ला, लागू करने चाहिए। As those who are cognizant of the torture tactics, वो जो इस तरह के जो तशद्दुद के मामलात को या तशद्दुद के जो तरीक़ेकार हैं उनको जानते हैं। Stay away from lodging complaints, वो इस तरह की शिकायत को लॉज करने से बाज रहते हैं। Pakistan should work with the neighbours, Pakistan को चाहिए कि वो अपने हमसायों से काम करे, मिलकर काम करे, टू चोक दिस कर्स, इस तरह की जो लानत है उसका गला घोंटने के लिए। सो, ये थे हमारे आज के तीनों एडिटोरियल और ये थे 28 मार्च 2024 के एडिटोरियल्स। आज के लिए इतना ही। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और दूसरों तक भी इसको शेयर किया करें। अल्लाह हाफिज़।